नमस्कार, आज है 15 मार्च, तो चलिए देखते हैं आज का current affairs. सबसे पहले बताना चाहूँगी आज है वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे, क्योंकि आज है 15 मार्च और पूरे वर्ल्ड में आज मनाया जाता है वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे। इस बार का थीम बहुत ही इंटरेस्टिंग है, तो देख लेते हैं, फेयर डिजिटल फिनांस। इस बार का थीम क्या है? फेयर डिजिटल फिनांस। जी हाँ, डिजिटल फिनांस होना चाहिए बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं homework. In which city prime minister Narendra Modi inaugurate eleventh Khel Mahakumbh. देखिए यहाँ पे तीन क्वेश्चन बनेंगे। पहला तो कौन सा सिटी है जहाँ पे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इनोग्रेट किया है, तो वो सिटी है अहमदाबाद, गुजरात। ध्यान रखें, अहमदाबाद गुजरात में किया गया है। कौन इनोग्रेट किया है? Prime minister Narendra Modi. क्या? खेल महाकुंभ, कौन सा एडिशन? एलेवेंथ। तो इस तरह से क्वेश्चन आएगा। Who is appointed as the chairman of financial task force? तो टी राजा अपॉइंट हुए हैं फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के चेयरमैन। ये सिंगापुर से हैं और इसीलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है chairman of financial task force. Who won the highest medal in ISSF 2022 World Cup? तो इसमें सबसे ज़्यादा मेडल आने वाली कंट्री है इंडिया, और इंडिया ने इसमें सेवन मेडल जीता है। What is the ranking of India in V Dem's Democracy Index 2022? Democracy index आया है वी डेम के द्वारा और इसमें इंडिया की रैंकिंग है नाइन्टी थर्ड। तो ध्यान रखें, अबाउट 129 कंट्रीज इसमें पार्टिसिपेट की थी, जिसमें भारत की रैंकिंग नाइन्टी थर्ड है। Current affairs देख लेते हैं आज का question number one, who has inaugurated the virtual smart grid knowledge park? देखिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कौन इनोग्रेट किए हैं virtual smart grid knowledge park? तो ये इनोग्रेट किया गया है आर के सिंह के द्वारा। बहुत इंपॉर्टेंट है virtual smart grid knowledge park. Smart grid knowledge park inaugurate किया जा रहा है, बनाया जा रहा है। ये एक ऐसा नॉलेज पार्क होगा जहाँ पे स्मार्ट ग्रिड होंगे। स्मार्ट ग्रिड होने से क्या होगा, वर्किंग फंक्शन जो है हम सभी का बहुत अच्छा हो जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। और जब आप किसी रूरल एरिया से बिलोंग करते हो या सेमी रूरल एरिया से, तो आपको अच्छी तरह से पता होगा कि इलेक्ट्रिसिटी का ना होना आपके काम को कितना ज़्यादा हार्म पहुंचाता है। तो इलेक्ट्रिसिटी होना बहुत ज़रूरी है और अगर स्मार्ट ग्रिड होगा तो हमारे जो काम है वो फास्ट हो जाएंगे। और इसी संदर्भ में आर के सिंह जो कि मिनिस्ट्री ऑफ पावर हैंडल करते हैं, उन्होंने स्टैब्लिश किया है।
एक और इम्पॉर्टेंट माइंड में आया क्वेश्चन, एक और इम्पॉर्टेंट प्रोग्राम आया था Indian India super conductor mission. Super conductor mission India में स्टार्ट हो चुका है और इसे इनोग्रेट किए हैं यूनियन मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव, जो कि केमिकल मिनिस्टर हैं, chemical and fertiliser minister. Semiconductor mission भी काफ़ी मायने रखता है क्योंकि सेमीकंडक्टर को माना जा रहा है फ्यूचर सोर्स ऑफ एनर्जी। और सेमीकंडक्टर में ऐसे क्या प्रॉपर्टी है, पूरा वर्ल्ड अभी सेमीकंडक्टर पे फोकस है। जी हाँ, आपके मोबाइल में या आपके लैपटॉप में जो चिप होता है उसमें सेमीकंडक्टर ही यूज़ किया जाता है। जैसा कि हम सभी जानते हैं सेमीकंडक्टर वो कंडक्टर होते हैं जो कंडक्ट करता है विदाउट रेसिस्टेंस, ओके, और इसमें मैग्नेटिक फील्ड भी होती है। Question number two, Sambhav and Swavlamban scheme अभी स्टार्ट किया गया है किस मिनिस्टर के द्वारा? तो संभव एंड स्वावलंबन स्कीम स्टार्ट किया गया है micro small medium enterprises minister कौन है? तो वो है भानु प्रताप सिंह। उन्होंने स्टार्ट किया है ये स्कीम जिसका नाम है संभव एंड स्वावलंबन स्कीम, जिसके अंतर्गत प्लास्टिक वेस्ट को रिसाइकल किया जाएगा। ये स्कीम स्टार्ट किया गया है एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस जो कि न्यू दिल्ली में ऑर्गेनाइज किया गया था। Recycle of plastic waste conference का नाम था, उसमें यहाँ पे अनाउंस किया गया है संभव एंड स्वावलंबन स्कीम, जिसके अंतर्गत प्लास्टिक से नए नए चीज़ें बनाने के लिए इस्टेब्लिश किया जा रहा है इंडस्ट्री, और जो छोटे छोटे उद्योग हैं उनको सहायता प्रदान की जाएगी। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। कौन सा पहला यूनिकॉर्न स्पॉट एंटरप्राइजेस है? तो वो है चेन्नई सुपर किंग। जी हाँ, चेन्नई सुपर किंग तो खैर बहुत ही रिनाउंड ग्रुप है जो कि खेलता है आईपीएल और ये फोर टाइम आईपीएल जीत चुका है। ये स्पोर्ट कंपनी है, ठीक है, चेन्नई सुपर किंग, ध्यान रखें। अच्छा, आईपीएल स्टार्ट कब हुआ था? तो वो हुआ था 2008 में। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। World gold of hall fame अभी दिया गया है किस इंडियन गोल्फ प्लेयर को? तो जी हाँ, वो सबके जाने पहचाने टाइगर वुड्स को मिलता है हॉल ऑफ फेम। ये एक world gold hall of fame award है जो कि दिया गया है टाइगर वुड को, जो कि इंडिया के हैं। Question number five, Lakshmi for Lakshmi fund has started by which company? कौन सी म्यूचुअल फंड ने स्टार्ट किया है लक्ष्मी फॉर लक्ष्मी? तो ये स्टार्ट किया गया है H D F C mutual fund के द्वारा। ध्यान रखें, लक्ष्मी फॉर लक्ष्मी स्कीम जो कि विमेन एम्पावरमेंट से रिलेटेड है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आ जाते हैं। कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने अभी एक एग्रीमेंट साइन किया है नाबार्ड के साथ ताकि फिशरीज सेक्टर को आगे बढ़ाया जाए? तो वो कन, वो स्टेट है उड़ीसा। उड़ीसा का सरकार ने नाबार्ड के साथ एक डील साइन की है जिसके अंतर्गत नाबार्ड सपोर्ट करेगा फिशरीज सेक्टर उड़ीसा में, क्योंकि उड़ीसा भी एक उस कोस्टल कंट्री है, कोस्टल स्टेट है जहाँ पे इनलैंड और आउटलैंड यानी दोनों ही। देखिए उड़ीसा एक ऐसा राज्य है जहाँ पे मतलब वाटर फैसिलिटी बहुत अच्छी है, कोस्टल रीजन भी है और साथ में इनलैंड वाटर फैसिलिटी भी है, तो वहाँ पे फिशरीज़ के चांसेस बहुत अधिक है। 119 करोड़ का ये प्रोजेक्ट है जो कि नाबार्ड के साथ स्टार्ट किया गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन, इंडिया का पहला जीआई टैग कश्मीर कार्पेट अभी हाल में किस कंट्री में भेजा गया है यानी एक्सपोर्ट किया गया है? तो वो कंट्री है जर्मनी। जर्मनी में एक्सपोर्ट किया गया है इंडिया का कश्मीरी कार्पेट। कश्मीरी कार्पेट इंडिया का एक्सपोर्ट किया गया है। ये कार्पेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत ब्यूटीफुल कार्पेट होते हैं और क्यूआर कोड का इस्तेमाल किया गया है। क्यूआर कोड का इस्तेमाल करने से क्या होता है कि हम किसी भी प्रोडक्ट के पूरे डिटेल को जान सकते हैं क्यूआर कोड से। वो कब बना, किसके द्वारा बनाया गया, उसकी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट कहाँ है, सभी इन्फॉर्मेशन हमें क्यूआर कोड में मिल जाता है। क्वेश्चन नंबर एट, कौन सा सिटी इंडिया का बन गया है मेडिकल सिटी? पूरी तरह से मेडिकल सिटी बनने वाला राज्य, स्टेट और सिटी है वो है पुणे। पुणे कहाँ है? महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र के पुणे को बना दिया गया है मेडिकल सिटी। वहाँ पे सारी मेडिकल की ट्रीटमेंट एक जगह होगी और हो सकता है इससे क्या होगा कि लोग वहाँ जाएंगे ट्रीटमेंट करवाने पुणे में। होमवर्क देख लेते हैं। इंडिया का fully owned women industrial park कहाँ है इंडिया में, बताएं। और ये भी बताएं कि कौन सी यूटी को टीबी फ्री डिक्लेयर कर दिया गया है। बहुत ही important book sunrise over Ayodhya किसके द्वारा लिखा गया है और हाउस वर्क इज वर्क ये इनिशिएटिव किस बैंक का है। इन सभी के आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। वीडियो में कहीं डाउट हो तो ज़रूर पूछें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दे, शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले जल्द से जल्द। Thank you.